हाई गाईज वेल्गम बेक तो मारी चानल मैं हुशु गमा और वेट चानल पर फिर से एक पर आपको सुआता है तो आ गई हूं मैं नवरात्री डाइट प्लाइन के साथ और सबसे पहले मैं मॉर्णिंग मैं आपसे यही बोलन चाहूंगी कि हैपी नवरात्री और गुड मॉ जब अच्छी चीज़ आपको जो फीड रिट लॉज चाहर आपको अच्छी पानी पीना ही यह चीज बहुत घ्यायन दो और बहुत ही सस्की चीज़ों के साथ यह आपके साथ यह ड़ी बेर में बहुत ही अच्छे से आप बढ़ लॉस करोगे यानि कि अगर इस ड़ाइप आप प्रॉपर तरीके से आपने इसे फोलो किया तो आप 6-7 लिक्विट लॉस करोगी करोगी जो आप पर गेन नहीं होगा जब आप नौर्ब खाने प्या होगा तो सबसे बड़ी बात है वो गेन नहीं होगा और बहुत सारे लिक्विट चीज़े हैं और हाँ एक चीज़ आप बताना चाहोंगी कि जो लोग नमक प्रिपर नहीं करते हैं वो भी इस डाइप्लान को फॉलो कर सकते हैं में मैं थ्री टू फॉर मेल में माने से करवर्ट किया है आप मार्नि dragon pass गी लेंगे, mid meal भी लेंगे, lunch भी लेंगे, pros lunch, drink भी लेंगे, आप evening, snack भी लेंगे आप nite भी लेंगigator, तो सारे चीज़े लोगोंछे हैं बहुत इंटरस्तिंग हैं जितने इनग ग्लमों इस अंचि कर लिए और बैल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत कुलेगा तो चलिए चल देगा वीजय की तरफ तो फ्रेंट्स इस के लिए आपको फर्स्ट अपॉल मॉर्णिंग का जो ड्रिंक है वो लेना है जीरे वाला पानी ऑसफियर आप अप यक्फी आप सकते है को प्लस £ अप ले सकते हो जो मैंने आपको स्वैलिंहलिटी ऊपॉल्इटी बताइए but incubator अभाट आती है सुबह के नाशते की In the Malay cuenta में है जो हम फक्राट भी आसफिय और सारी चीज़े एक साथ खानी है, आप पल प्लस दूद, जो कम घीवा लाता है आपको वो लेना है, सेगड आप्शन में दूँगी, आप ले सकते हैं, फ्रूट शेक, आप फ्रूट शेक ले सकते हैं, ठिक है, और प्लस शिक्स बादाम, आपको लेना है, थर्ड चीज़ आप ले सकते हैं, राजवीरा, यानी की, आपको, मैं बोलू तो, जो रामदाना होता है, बहुत एजी और बहुत ही सस्ता मिल जाता है, रामदाने की खिचुडी आपको लेनी है, आप खिचुडी ले सकते हो, या पे लो फैट जो मिलकाता है उसमें आप रामदाना डाल के खा सकते हो, विधानी, ठीक है, उसके बाद आपको मिड मॉर्निंग क्या करना है, यानि कि इसके बाद आपको क्या करना है, नाश्टे के एक घंटे, दो घंटे बाद आपको क्या करना है, इसमें भी मैं आप्शन लोगी, आप ले सकते हैं, मीम 2nd option मैं आप दूँगी कोको, निट, पानी, लस बाला आप ले सकते हैं, 3rd option मैं आपको दूँगी, ग्रीन टी, 4th option मैं आपको दूँगी, चीया, शीट्स, बाला, पानी, वो मैंने अल्रेडी लीटर को बताया है कि आपको कैसे लेना है, ठीक है, उसके बाद मैं लंच की बात करूँ, यानि की, दुपहर के खाने की, तो 1st option मैं दूँगी, वो है साबू, दाना का, चिल्ला, ठीक है, प्लस, धनिया की चट्नी, सेकंड ऑप्शन मैं दूँगी आपको, सामक राइस जो आता है, सामक वाला चावल, प्लस, दही, और जो मुपली, मुपली की कड़ी, प्लस, सलाद, प्लस, राइता, ठीक है, ये आप ले सकते हो, थर्ड ऑप्शन मैं दूँगी, आप जो कुट्टू, के, आटे की, रोटी, मुपली, प्लस, लौकी की, सबजी, प्लस, राइता, प्लस, सलाद, तो, आपको लेना है, एक, ग्रीन टी, आपको ल्दी, लेना है, इसके आधे घंटे बाद, लंच के आधे घंटे बाद, अगर मैं शाम के रच्छते की बात करूँ ठीक है, इसमें आप ले सकते हो green tea प्लस आपको लेंना है nuts मठाना ले सकते है roasted ठीक है प्लस आपको राम दाना के एक लड़्डू ले सकते हैं राम दाना अगर आप लेंगे अपनी डाइट में आड़ करेंगे तो मैं बता ने सकती कि आपको कितना ज़ादा फाइदा होने वाला है और इसके बाद अब मैं यहाँ पे लंच डिनर लिखती हूँ अब मैं डिनर की बात करूँ तो आपको लेना है बहुती टेस्टी पनीर टिक का आइटिंग हर किसी को बनाना आता है नहीं बनाना आता था कोई निवी चानल लिकाल के देखेंजे उसमें आपको मिल्कम अगें प्लस फल ले सकते हैं थर्ड आप्शन दूँ तो दही प्लस खुब रेड़ सला आप सलाद ले सकते हैं फोर्ड आप्शन दूँ तो आप कद्दू प्लस लौकी का सूप और प्लस पनीर क्यूब्स जाल के ले सकते हैं तो यह सारा डाइट प्लान आपका हो गया है जो मैंने बहुती अच्छे से रेड़ी किया है अगर आप इन सारी चीजों को लेंगे तो बॉटी में किसी चीजी कमी नहीं होगी इवन बहुती ज़्यादा ग्लो करेगी आपके स्किन बेट आपका बढ़ेगा नहीं खटेगा और पेट आपका बहुत अच्छे से भरी रहेगा और आपको बिलकुल भी देहईडरेशन की प्रॉब्ल्म नहीं होगी इवन जो लोग नमत नहीं प्रिफर कर सकते हैं वो इस डायट प्रान को ले सकते हुं नहीं बताई है, एक बार ट्राइब करिएगा, अगर अच्छा लगे, वेट लॉस हो, तो मेरे साथ जरूर शेयर करिएगा मेरा ये अच्छा सा, इंट्रेस्टिंग सा, और बहुत सारे चीजों को पढ़ने के बाद, बहुत सारी चीजों को रिसर्च हरने के बाद, मैंने ये डाइप्लाइग तयार किया था, तो वीडियो जला सा भी इंपोर्मेटिव लगा हो, मेरी महनत अच्छी लगी हो, तो detectато आटेगे ने मैंगे कापटे काइन माझने के बाद, बाद!